Hello everyone, welcome to Defence Adda 247। तो दोस्तों, यूपीएससी ने अपना CDS 2 2022 का नोटिफिकेशन आउट कर दिया है, यानी कि बहुत सारी खुशियां आने वाली हैं CDS aspirants के लिए जो लोग तैयारी कर रहे हैं बहुत टाइम से और लगे हुए एग्जाम्स दे रहे हैं। तो आज इस वीडियो में इन अ सिंगल वीडियो मैं पूरी डिटेल्स बताने वाला हूं कि CDS 2 में क्या कुछ नया है इस बार। फॉर्म फिलिंग आप लोग जानते हो कैसे करनी है, जिन लोगों को नहीं पता है उनके लिए एक वीडियो बनाया जाएगा जिसमें पूरी फॉर्म फिलिंग का प्रोसीजर मैं आपको बताऊंगा और सिखाऊंगा। तो CDS का एग्जाम कौन करवाता है ये आप सभी लोग जानते हो। UPSC CDS combined defence services का एग्जाम साल में 2 बार कंडक्ट कराता है और मौका देता है डिफेंस एस्पिरेंट को ऑफिसर्स बनने का। तो क्या आप लोगों के अंदर भी अब सपना है कि आपको भी एक ऑफिसर बनना है? तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिए और सीखिए कि कैसे हम अपने CDS के एग्जाम को क्रॉस करेंगे, क्या पूरा डिटेल्स और स्ट्रैटेजी पूरी क्या रहने वाली है, कैसा एग्जाम होता है, कितने नंबर्स का होता है, कैसे कैसे सिलेक्शंस होते हैं, क्या मेडिकल टेस्ट होता है, वो सारी जानकारी हम आज इस वीडियो में आपको देने वाले हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं हमारी इस वीडियो का। तो सबसे पहले ऑर्गेनाइजेशन की बात करते हैं। इसको कंडक्ट कराने वाली जो ऑर्गेनाइजेशन है वो यूपीएससी यानी कि यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन है, जो कि आपके IAS, PCS, civil services, मतलब जितने भी ए ग्रेड बी ग्रेड के एग्जाम्स होते हैं वो सारे यूपीएससी कंडक्ट करवाती है हमेशा। एग्जाम का नाम है CDS 2 2022। साल में 2 बार नोटिफिकेशन आता है, तो ये दूसरा नोटिफिकेशन है। टोटल वैकेंसीज की बात करें तो वैकेंसीज आपकी 339 यानी कि 339 वैकेंसीज यहाँ पर है जो यूपीएससी की तरफ से जारी की गई है। नेक्स्ट आफ्टर CDS 2 का ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगा आज से यानी कि 18 मई से, और ये चलेगा 14 जून तक चलेगा। कितना? 14 जून तक ये नोटिफिकेशन चलता रहेगा, आप लोग फॉर्म फिल कर सकते हो। मोड ऑफ एप्लीकेशन की बात करें तो जो आपका फॉर्म फिलिंग होती है वो आपका ऑनलाइन मोड पर होती है, जिसकी वेबसाइट मैं आपको बता दूंगा नीचे दी गई है, नीचे वेबसाइट भी दी गई है। सिलेक्शन प्रोसेस क्या है? सबसे पहले आपके रिटन टेस्ट होते हैं, फिर आपका इंटरव्यू चलता है, SSB interview होता है, उसके बाद आपका मेडिकल एग्जामिनेशन, यानी कि टोटल 3 स्टेप्स हैं जिसके थ्रू आप पूरा CDS में आप सेलेक्ट हो सकते हो। Language of written exam, language written exams की बाइलिंगुअल होती है, हिंदी और इंग्लिश दोनों मोड पे रहती है। मोड ऑफ एग्जामिनेशन जो है वो आपका ऑफलाइन मोड पे रहेगा, आपको पेपर मिलेगा, आपको OMR sheet, optical mark reader sheet जो है वो भरनी होगी। उसके अलावा टाइप्स ऑफ क्वेश्चन जो है वो MCQs होंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस रहेंगे, सब्जेक्टिव नहीं होता है, ऑब्जेक्टिव होता है।
CDS 2 exam का ड्यूरेशन जो है वो 2 घंटे हर पेपर के लिए होता है। टोटल 3 पेपर्स यहाँ पर होते हैं। एक आपका इंग्लिश का पेपर होता है जो सुबह 9 से 11 होता है, और एक 12 से 2 आपका GS का पेपर होता है, जनरल नॉलेज कह सकते हैं हम उसको। और उसके बाद 3 से 5 आपका मैथमेटिक्स का पेपर होता है। लेकिन मैथ्स का पेपर ऑप्शनल होता है, वैकेंसीज आपकी पोस्ट के ऊपर डिपेंड करता है। आपने IMA, INA और AFA choose किया है अगर, तो आपको मैथमेटिक्स का पेपर देना कंपलसरी है। If you choose OTA तो आपको सिर्फ 2 ही पेपर देने होंगे जो कि इंग्लिश और GS के होंगे। उसके बाद मार्किंग स्कीम की बात करें तो 1/3 नेगेटिव है, अलग मतलब हर गलत आंसर के लिए आपका 1/3 नेगेटिव रहेगा, 0.33 का नेगेटिव यहाँ पर मिलता है। जॉब लोकेशंस पूरे इंडिया में मिलता है। ऑफिशियल वेबसाइट आपको चाहिए, आप चेक कर सकते हो upsc.gov.in, ठीक है, upsc.gov.in, इस वेबसाइट पर आप फॉर्म को फिल कर सकते हो। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। CDS 1 2022 का जो एप्लीकेशन स्टार्ट हुआ था, मतलब ये तो कंप्लीट हो चुका है, चाहो तो इसको छोड़ दो, मैं बता रहा हूँ। वैसे तो एक डाटा है जो मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ। ये 22 दिसंबर को आया था, 11 जनवरी को इसका एप्लीकेशन एंड हुआ, 10 अप्रैल को पेपर हो गया और इसका रिजल्ट आने वाला है लगभग, ठीक है ना, रिजल्ट भी आने वाला है। हाँ, एडमिट कार्ड आया था। उसके बाद CDS 2 की बात करते हैं तो 18 मई को इसका नोटिफिकेशन आया है, यानी कि आज 14 जून इसकी लास्ट डेट होगी अप्लाई करने की। 4 सितंबर को एग्जाम होगा। इसी दिन NDA और इसी दिन CDS, दोनों एग्जाम्स एक ही दिन होते हैं। और अगस्त में आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाएगा। ये नहीं, सॉरी, ये एक्चुअली ये गलत दे रखा है, एग्जाम डेट सही है, ये आपको थोड़ा सा यहाँ पर मिस्टेक दे रखी है। सितंबर में इसका एग्जाम हो जाएगा और जो इसका एग्जाम है उसके 10 से 15 दिन या 20 दिन पहले आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद हम बात करते हैं नेम ऑफ the post, कौन कौन सी पोस्ट है। तो इंडियन मिलिट्री एकेडमी IMA में 100 पोस्ट है, देहरादून। इंडियन नेवल एकेडमी में आपका 22 पोस्ट दे रखी है। एयरफोर्स एकेडमी में 32 पोस्ट है। उसके बाद ऑफिसर्स ट्रेनिंग एकेडमी मेंस के लिए बात करें तो 169 पोस्ट है, सबसे ज़्यादा भी यहीं पे दिख रही है। ऑफिसर्स ट्रेनिंग एकेडमी वुमेन्स के लिए बात करें तो यहाँ पर 16 पोस्ट है और कुल मिलाकर 339 पोस्ट यहाँ पर दी गई है आपको, ठीक। नेक्स्ट आफ्टर this, इसके बाद एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, तो IMA के लिए, इंडियन मिलिट्री एकेडमी के लिए आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए। इंडियन नेवल एकेडमी के लिए आपका बैचलर डिग्री, BE, BTech या 10+2 फिर मैथ्स एंड फिजिक्स, ये ज़रूरी होता है इंडियन नेवल एकेडमी में, क्योंकि यहाँ टेक्निकल बंदों की ज़रूरत पड़ती है, तो वो हमेशा जो आपसे बीटेक डिग्री मांगते हैं। उसके बाद बैचलर ऑफ इंजीनियरिंग डिग्री मान सकते हैं, बीटेक मान सकते हैं। एयरफोर्स एकेडमी की बात करें तो ग्रेजुएशन चलेगा, बीई होगा या बीटेक होगा, लेकिन मैथ्स और फिजिक्स 10+2 में होना कंपलसरी है, ये ध्यान रखिएगा। 10+2 में अगर आपके पास मैथ्स फिजिक्स था तो आप इस यहाँ पर AFA आई और INA के लिए एलिजिबल हैं। वहीं OTA की बात करें मेंस के लिए तो ग्रेजुएशन डिग्री, चाहे वुमेन्स के लिए दें तो भी यहाँ पर ग्रेजुएशन डिग्री आपकी कंप्लीट होना चाहिए। ऐसा कोई मार्क्स की बात नहीं की गई है कि इतने मार्क्स होना ज़रूरी है या इतने परसेंट आना ज़रूरी है, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। उसके बाद एज लिमिट की बात कर लेते हैं। यहाँ पर कितने साल के बच्चे इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं, मिनिमम लिमिट क्या है और मैक्सिमम लिमिट क्या है। तो IMA के लिए, इंडियन मिलिट्री एकेडमी के लिए 19 से 24 साल के बच्चे इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। वही बात करें इंडियन नेवल एकेडमी की तो यहाँ पर भी 19 से 24 साल के बच्चे इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। एयरफोर्स एकेडमी की बात करते हैं तो यहाँ पर 20 से 24 साल के बच्चे फॉर्म को फिल कर सकते हैं। वहीं ऑफिसर्स ट्रेनिंग एकेडमी की बात करते हैं तो 19 से 25, और मेंस के लिए बात करें या गर्ल्स के लिए बात करें दोनों ही यहाँ पर सेम रहने वाले हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट, CDS को 3 स्टेजेस में फॉलो किया जाता है। 3 स्टेजेस में आपका सिलेक्शन होता है। सबसे पहला होता है आपका रिटन टेस्ट, जिसमें 3 पेपर्स होते हैं। अगर आप IMA, INA और AFA के लिए जाते हो तो आपको सबसे पहला पेपर आपको जनरल इंग्लिश का पेपर देना होगा, जो आपका 100 नंबर का रहता है, 120 क्वेश्चन रहते हैं। उसके बाद GS का भी आता है, उसमें भी आपके 120 क्वेश्चन होते हैं और 100 नंबर का होता है। वहीं मैथमेटिक्स की बात करें तो 100 क्वेश्चन होते हैं और वो भी 100 नंबर के होते हैं। 1/3 नेगेटिव मार्किंग हर एग्जाम में, मतलब हर तीनों पेपर्स में रहती है, 1/3। उसके बाद आपका SSB interview होगा, जो कि 5 डेज का सिलेक्शन प्रोसेस है, पूरा एक 5 डेज इंटरव्यू चलता है, ठीक है। उसके बाद जैसे ही आप इन दोनों राउंड से निकल जाओगे तो आपको मेडिकल एग्जामिनेशन के लिए बुलाया जाएगा, जिसमें उनको 2 से 3 दिन का समय लगता है। बहुत सारे चेकअप्स होते हैं, अल्ट्रासाउंड, एक्सरेज, मतलब बहुत सारी चीज़ें स्कैन करते हैं वो, सिटी स्कैन वगैरह, तो वो सारी चीज़ें चेक करते हैं। फिर उसके बाद आपका लगता है final merit, then after you are selected as a lieutenant in CDS। अब चलिए बात करते हैं for admission to Indian Military Academy, Indian Naval Academy और एयरफोर्स एकेडमी, यानी कि IMA, INA और AFA में सिलेक्शन लेने के लिए आपको इंग्लिश का पेपर एक देना होगा जो 100 मार्क्स का होता है, 2 घंटे का होता है। जनरल नॉलेज का पेपर देना होगा, वो भी 2 घंटे का होता है, 100 मार्क्स का होता है। मैथमेटिक्स का पेपर देना होगा जो 2 घंटे का होता है और 100 मार्क्स का होता है। ये कुल टोटल रिटन एग्जाम्स की बात करें तो 300 नंबर्स का पूरा रिटन एग्जाम होता है तीनों पेपर मिलाकर, ठीक है, तीनों पेपर मिलाकर। इसमें इंग्लिश में 120 क्वेश्चंस होते हैं, जनरल नॉलेज में भी 120 क्वेश्चन होते हैं और मैथमेटिक्स में 100 क्वेश्चंस होते हैं। वहीं SSB test या इंटरव्यू की बात करें तो ये 5 डेज का पूरा प्रोसेस होता है जो अपने आप में 300 नंबर का एक टेस्ट होता है, ठीक है। वहां पर 3 एनालिस्ट बैठे होते हैं जो आपको एनालाइज करते रहते हैं, साइकोलॉजिकल भी चेक करते रहते हैं। तो टोटल कुल मिलाकर 600 नंबर की मेरिट यहाँ पर मिलती है। वो रिटर्न को मिला दिया जाए और इंटरव्यू को मिला दिया जाता है तो टोटल 600 नंबर का रहता है, ठीक है।
उसके बाद एडमिशन की बात करें ऑफिसर्स ट्रेनिंग एकेडमी में, तो यहाँ पर सिर्फ आपको 2 ही पेपर देने को मिलते हैं जो OTA के लिए जा रहे हैं, चाहे वो मेंस की बात हो चाहे वो वुमेन्स की बात हो, ठीक है। तो 2 घंटे का पेपर होता है, 100 मार्क्स होते हैं। ये भी 2 घंटे का पेपर होता है, 100 मार्क्स होते हैं। SSB interview सभी के लिए सेम रहता है, वहाँ पर कुछ भी भेदभाव नहीं होता है, सबको एक साथ बुलाकर सिलेक्शन कराया जाता है या टेस्ट लिया जाता है, वो भी 300 नंबर का होता है। तो टोटल OTA की बात करें तो OTA वालों की जो मेरिट है वो 500 नंबर में से लगती है, चाहे वो मेंस की बात हो चाहे वो वुमेन्स की बात हो, ठीक है। उसके बाद रिजल्ट कब आएगा, तो रिजल्ट लगभग आपका CDS 2 का जो रिजल्ट है वो सितंबर के लास्ट तक आ जाता है, अगस्त में एग्जाम होने के बाद। अगस्त में एग्जाम हो जाएगा तो आपका रिजल्ट आ जाएगा। डिक्लेरेशन फाइनल रिजल्ट तो अभी खैर कह ही नहीं सकते कुछ भी। IMA की बात करते हैं तो IMA में जो कट ऑफ लास्ट 2021 की मैं यहाँ पर कट ऑफ लेकर आया हूँ, CDS 1 2021 की जो कट ऑफ है लास्ट जो गई थी उसकी बात करें हम यहाँ पर, तो IMA की जो फाइनल रिटर्न कट ऑफ थी वो 145 नंबर पे थी, यानी कि मैं देख पा रहा हूँ तो IMA में 300 नंबर का पेपर है, 50% से भी कम की कट ऑफ रहती है। वहीं फाइनल की बात करते हैं तो 268 रही थी। INA की बात करते हैं तो 136 रिटर्न की गई थी, उसके बाद फाइनल कट ऑफ 260 नंबर पर गई थी। एयरफोर्स एकेडमी की बात करते हैं तो 158 थी और यहाँ पर 281 रही है। OTA mains के लिए 107 रही है, ये 189 रही है, जबकि OTA women's की बात करें तो यहाँ पर 107 और 191 रही है, ठीक है। तो ये इस तरीके से रहा है। आगे बढ़ते हैं तो ये हमने यहाँ पर पूरी कट ऑफ का डिस्कशन किया है और जितनी भी डिटेल्स थी वो सारी मैंने आपको इस वीडियो में बता दी है। एक सिंगल वीडियो में आपको सारी चीज़ें देखने को मिल गई हैं, ठीक है। तो ये हमारा आज का एक वीडियो था, शॉर्ट वीडियो, जिसमें मैंने सारा डिटेल में बताया आपको कि कैसे आप फॉर्म कब आया है, आज आएगा आपका फॉर्म आ चुका है, आप फॉर्म को फिल करना स्टार्ट कर सकते हो क्योंकि 14 जून इसकी लास्ट डेट रहेगी CDS की, और तैयारी करना स्टार्ट कर दो, ठीक है। तो सभी लोगों को डिफेंस अड्डा से जुड़ना है और अपनी तैयारी को आगे बढ़ाना है। शाम को 6 बजे मैं CDS mathematics की क्लास लेता हूं, तो सभी लोग जुड़ सकते हैं वहां पर। मिलते हैं आपकी क्लासेस में, तब तक के लिए सभी को।